So hey guys welcome back to my channel. तो आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में FireBolt infinity smart watch के अंदर आपको सॉन्ग्स ऐड करके बताऊंगा, उसी के साथ बताऊंगा कि आप स्मार्ट वॉचेस को और टी डब्ल्यू एस को एक साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो वीडियो है पर्टिकुलरली इसी स्मार्ट वॉच के लिए नहीं होने वाला है, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी ऐसी स्मार्ट वॉच है जैसे कि FireBolt Invisible या फिर FireBolt Visionary या फिर जिस भी स्मार्ट वॉच के अंदर इंटरनल स्टोरेज प्रोवाइड किया जाता है, तो आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो। तो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है और बहुत सारी इंफॉर्मेशन दूंगा, तो एंड तक जरूर से देखना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर से करना, और हेल्पफुल लगे तो एक लाइक जरूर से कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बताता हूं कि आप इस वॉच के अंदर सॉन्ग्स कैसे ऐड कर सकते हो या फिर इस वॉच को लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे मैंने अपना लैपटॉप ऑन कर दिया है। तो आपको इस प्रोसेस के लिए लैपटॉप या फिर पीसी की जरूरत पड़ेगी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि वॉच के अंदर सॉन्ग्स वगैरह कैसे ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको वॉच के अंदर जाना है और यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सेटिंग्स पे क्लिक कर देना और उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यूएसबी मोड। तो ये वाला फीचर आपको देखने को मिल जाता है FireBolt Infinity और FireBolt Invincible दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के अंदर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा मास स्टोरेज पे, तो ये प्रोसेस कर लेना मास स्टोरेज वाला। और उसके बाद इस वॉच के चार्जर से इस लैपटॉप से मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे इस वॉच को मैंने कनेक्ट कर दिया है इस लैपटॉप से और यहाँ पे लिखा आ चुका है मास स्टोरेज, तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो इसके अंदर एक नया फोल्डर आ चुका है यूएसबी ड्राइव डी। तो इसके अंदर आपको टोटल 3.5 जीबी की स्पेस देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आपको म्यूजिक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बाय डिफॉल्ट FireBolt ने 5 म्यूजिक ऐड किए हुए हैं, तो ये 5 तो मैं एक बार डिलीट कर देता हूँ। और उसके बाद मैंने कुछ, अ, म्यूजिक इसके अंदर कॉपी किया हुआ था, तो एक बार उस म्यूजिक को मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ट्रांसफर स्पीड अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। और इस तरीके से इस फोल्डर के अंदर सॉन्ग्स डाल के आप इस वॉच के इनबिल्ट स्टोरेज के अंदर सॉन्ग्स डाल सकते हो। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है और होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। बाकी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि वो जो मैंने 3 सॉन्ग्स डाले थे वो कहाँ पे मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्वाइप करना होगा और एप्लीकेशंस के अंदर ही म्यूजिक का ऑप्शन है, तो म्यूजिक के ऑप्शन के अंदर जाके यहाँ पे आपको इनबिल्ट स्टोरेज के ऊपर आपको सिलेक्ट करना होगा, लोकल मोड है ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो 3 सॉन्ग्स मैंने डाले थे इस वॉच के अंदर ये आ चुके हैं। और अगर आपके पास लैपटॉप या फिर पीसी नहीं हो और फिर भी इस वॉच के अंदर सॉन्ग्स वगैरह ऐड करना चाहते हो तो उसके लिए भी मेरे पास एक सॉल्यूशन है जिसकी मदद से आप फोन से ही सॉन्ग्स वगैरह ऐड कर पाओगे। तो उसके लिए आपको एक छोटा सा डिवाइस परचेज करना पड़ेगा।
तो ये वाला डिवाइस आपको देखने को मिल जाएगा मीशो पे फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। तो काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा और ये छोटे से डिवाइस को परचेज करके आपको इसके चार्जिंग केबल से कनेक्ट कर लेना होगा। तो यहाँ पे मैंने चार्जिंग केबल से कनेक्ट कर लिया है और उसके बाद इसके अंदर एक टाइप सी के लिए भी देखने को मिल जाएगा और एक नॉर्मल फोन्स के लिए भी देखने को मिल जाएगा। ओके सो सबसे पहले अपन चलते हैं सेटिंग्स के अंदर और यूएसबी में चेक कर लेना, एक बार मास स्टोरेज होना चाहिए और उसके बाद मैं इसका चार्जर ये कनेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे मेरे पास एक ओप्पो का फ़ोन है तो इसके अंदर टाइप सी लगता है तो मैं एक बार टाइप सी वाला ये लगा लेता हूँ। ओके सो आप देख सकते हो अभी कनेक्ट नहीं हुआ है तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं आपको एक सेटिंग्स बता देता हूँ। वो वाली सेटिंग्स कर लोगे तो ये हंड्रेड परसेंट कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जाना होगा फ़ोन की एडिशनल सेटिंग्स में और यहाँ पे लिखा हुआ है OTG कनेक्शन। तो इसको ऑन कर लेना और इसको ऑन करते ही ये वॉच जो है कनेक्ट हो जाएगी फ़ोन से, तो अपन चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फाइल मैनेजर के अंदर OTG लिखा चुका है और यहाँ पे फोर जीबी की स्टोरेज बता रहा है। तो वैसे तो इसके अंदर बहुत सारे फोल्डर है, पर इन सब फोल्डर से अपन को मतलब नहीं है। मेन है यहाँ पे म्यूजिक का, और म्यूजिक के अंदर आप कोई भी सॉन्ग कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। तो इस वॉच के अंदर सॉन्ग्स वगैरह इस तरीके से ऐड कर सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आपके पास लैपटॉप पीसी ना हो तो आप फोन से कैसे ऐड कर सकते हो। तो ये छोटा सा डिवाइस काफी काम का है और इसकी बाइंग लिंक आपको देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ओके सो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इस स्मार्ट वॉच को और ईयरबड्स को साथ में कैसे कनेक्ट करें। वैसे ये लेटेस्ट ईयरबड्स है जो कि fireboltt की तरफ से आए हैं और ये भी काफी सही होने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे आप लाइटनिंग वगैरह देख सकते हो। तो ये एक गेमिंग ईयरबड्स होने वाले हैं और इनकी बाइंग लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और रिपब्लिक डे की सेल में इसकी प्राइस काफी कम है, तो इसको आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो। बाकी ये जरूरी नहीं है कि आपके पास कोई fireboltt के ईयरबड्स हो, आपके पास कोई भी ईयरबड्स हो तो भी ये प्रोसेस कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अपन एक बार कनेक्ट करके देख लेते हैं और ये प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा आईफोन से, पर अगर आपके पास एंड्रॉयड हो तो भी कनेक्ट कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ओके सो ब्लूटूथ सेटिंग्स पे आ चुके हैं और यहाँ पे एक बार अपन इसका ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं वॉच का। तो यहाँ पे लिखा गया है fireboltt 096, तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि fireboltt 096 कनेक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे अपन मोर इन्फॉर्मेशन में चलते हैं और यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सिंक कॉन्टैक्ट वगैरह, तो ये सब ऑन कर लेना तो आराम से कॉन्टैक्ट्स वगैरह एक्सेस कर पाओगे। बाकी यहाँ पे डिवाइस टाइप में कुछ करने की जरूरत नहीं है, जस्ट इतना सही प्रोसेस है। उसके बाद मेन प्रोसेस चालू होगा इस वॉच से, क्योंकि इस वॉच के अंदर आपको टी डब्ल्यू एस पेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा और टी डब्ल्यू एस को आपको वॉच से ही कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं एक बार कनेक्ट करके बता देता हूँ। वैसे मैं एक बार इसके केस को ओपन कर लेता हूँ ताकि टी डब्ल्यू एस को पेयर कर पाऊँ। ओके सो यहाँ पे वॉच के ऊपर टी डब्ल्यू एस मोड को ऑन करते हैं। यहाँ पे मैं सर्च पे क्लिक कर देता हूँ।
तो यहाँ पे देख लीजिए लिखा चुका है गेम पॉट्स निंजा सिक्स ज़ीरो वन। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे लिखा आ चुका है कनेक्ट सक्सेस और फाइनली ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है, पर बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है, इसलिए मैंने सोचा वीडियो बना लूं। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना, और अगर मेरे को सपोर्ट करना चाहते हो तो नीचे सुपर थैंक्स का भी ऑप्शन है, तो अगर इस तरीके से सपोर्ट करोगे तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक तो ज़रूर से कर देना, और मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।